इरान इसराइल से बदला लेने पर उतारू है अमेरिका ने इसराइल की रक्षा के लिए अपनी जंगी जहाज रवाना कर दिये है तुदर रूस भी ताल ठोक रहा है कि इरान का साथ देगा अब सवाल है कि क्या रूस युक्रेन युद्ध और हमास इसराइल संगर्ष के बा सवाल ये है कि क्या ये युद्ध एटम बंवाला होगा देखे रिपोर्ट खाड़ी खौल रही है इसराइल के बीच तनाव शरम सीमा पर है पश्यमी मीडिया में रिपोर्ट शप रही है कि किसी भी वक्त इरान इसराइल पर हमला कर सकता है इसराइल कह रहा है कि वो इरान की ओर से होने वाले किसी भी तरह के हमले से निपटने के लिए तयार है हालाद चिंता जनक है युद की रण भेरी बजने से पहले इरान और इसराइल दोनों जमीन से आसमान तक पानी से लेकर पाताल तक अपनी शक्ती तौल रहे है इरान इसराइल युद भड़कता है तो इसकी चिंगारी इन दो देशों के बीच ही सीमित नहीं रहेगी ये आग मौस्को भी पहुँचेगी ये आग वाशिंग्टन भी पहुँचेगी और तब होगा दुनिया का अब तक का सबसे विनाशकारी युद सबसे भयंकर सबसे ज्यादा रग्तपात वाला संद्राम जिसमें जमीन तो इसरेल इरान की होगी लेकिन आमने सामने होंगे दुनिया के दो ताकतवर देश अमेरिका और रूस अमेरिका और रूस की तैयारी शुरू भी हो चुकी है अमेरिका जो की पहले से ही मिडल इस्ट में अपनी जबरदस्ट सैनिक शम्ता का प्रदर्शन करता रहा है अब और आगे बढ़ रहा है इसरेल पर इरान की ओर से किसी भी संभावित हमले को रोकने के लिए अमेरिका ने भूमध्य सागर में अपने दो विद्भनसक जहाज उतार दिये है पहला है यूएसस कार्णी जिसे अमेरिका ने अब तक लाल सागर में हूथी विद्रोईयों के हमले को रोकने के लिए खड़ा किया था और अब भूमध्य सागर की ओर पूच कर दिया है इस विद्भनसक की डिटेल समझनी बहुत जरूरी है USS Carney Guided Missile विदभनसक है USS Carney अरले बर्ग श्रेणी का विदभनसक है USS Carney Harpoon Anti-Ship Missile Launcher से लैस है 1996 से अमेरिकी नेवी में ये विदभनसक अमेरिका का अग्रणी हतियार बना हुआ है अमेरिका किसी भी कीमत पर इस्रैल को हारते हुए नहीं देख सकता ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कि अमेरिका को इस्रैल की चिंता है ऐसा इसलिए क्योंकि मध्यपोरों में इस्रैल अमेरिकी हितों का सबसे बड़ा पोशक है इरान से अमेरिका की कट्टा दुश्मनी है और खाड़ी देशों को उनकी मनमानी करने से रोकने के लिए भी अमेरिका को इस्रैल का साथ देना ही होगा ये बहुत बड़ी वज़ा है कि जिसे देखते हुए इरान इस्रैल के खिलाफ सीधी कार्यवाई करने से अब तक बचता रहा है लेकिन अब इस्रैल में इरान के सीरिया वाले दूतावास पर अटैक कर दिया है जिसे इरान बरदाश्ट करता है तो उसकी इमेज मुस्लिम देशों के बीच खराब होगी इरान मानता है कि मुस्लिम देशों में और इस्रैल के खिलाफ जंडा लेकर आगे बढ़ने में वो सबसे आगे है लहाज़ा इरान के सुप्रीम लीदर आयातुल्लाख खाम नहीं इस्रैल के खिलाफ युद्ध छेड़ने के लिए बैठक पर बैठक कर रही है और उधर अमेरिका साफ लैसे में कह रहा है कि इरान को किसी भी कीमत पर रोकना होगा सुनिए अमेरिका के राश्वपती जो बाइडन ने क्या कहा है इस्रैल को भी अमेरिका का ही सहरा है ये अमेरिका ही है जो मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी इस्रैल के साथ खड़ा होगा इसलिए इरान के युद्ध छेडनी की धमकी के बाद अमेरिकी नेवी का मुव्मेंट देज हो गया है यूएसेस कार्मी विद्वनसक की डिटेल आपको दिखाए अब दूसरे विद्वनसक से जुड़ी डिटेल देखिए टाइमस ओफ इस्रैल की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका का एरक्राफ्ट करियर यूएसेस ड्वाइट आइजनहावर लाल सादर के रास्ते इस्रैल पहुँच रहा है ये इरान की तरब से दागी जाने वाली मिसाइल और ग्रोन को रोपने में सक्षम है ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर्ड एरक्राफ्ट करियर है जो पर्माडू हतिया, अत्याधुनिक फाइटर जेट और रेडार सिस्टम से लैसे इसके शमता 5,000 सेनिकों को ले जाने की है इराक और अफगानिस्तान में अमेरिकी सेना के अभियानों में मदद पहुचाने के लिए एक एहम भूमी का निभाच चुका है अमेरिका, हमास, इसरेल, युद्ध भड़कने के साथ ही खाड़ी में खेले बंदी कर चुका है लेकिन दिक्कत यह है कि अमेरिका के सामने सिर्फ इरान या मुस्किन देश नहीं खड़े होंगे बल्कि खड़ा होगा रूस, रूस जो योकरेन युद्ध में अमेरिकी मदद के चलते अब तक लड़ता रहा हजारों सैनिक गमा चुका है, करोणों डॉलर फूक चुका है और अभी ना जाने युद्ध कब तक रूस का खुन चुसेगा इसलिए हो सकता है कि रूस, इरान, इस्रेल, युद्ध चड़ने की सूरत में अमेरिका से योकरेन वाला बदला लेने के लिए बेड़ जाए यानि अमेरिका के जंग में कूद्धे ही ब्रिटन समेत अन्य पश्यमी देश भी इस्रेल के साथ मूर्चा समाल लेंगे इस हालत में इरान कमजोर पड़ेगा और उसे भी मदद की जरूरत होगी योकरेन युद्ध में भी अमेरिका की मनाही के बावजूद इरान ने रूस को भर भर कर ड्रोन सप्लाई किये हैं जिसने योकरेन में खूब कहर मचाया है हलाकि रूस इरान से दोस्ती सिर्फ इसलिए नहीं निभाएगा कि उसने रूस की मदद की है बलकि राश्रपदी व्लादे में पुतिन के लिए ये एक मौका होगा अमेरिका से बदला लेने का अमेरिका जो की नैटो देशों की ताकत मिलाकर दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश है इरान और सभी मुसलिम देश एक साथ मिलकर भी उससे युद नहीं जीत सकते लेहाजा रूस उस वक्त अमेरिका के लिए सबसे बड़ी चुनोती साबित हो सकता है अमेरिका वो देश है जिसने पहले से ही मध्यपूरों में अपना सैनिक जाल बिचा रखा है उसकी भी डीटेल देखिए मध्यपूरों के आठ देशों में अमेरिकी सैनिकों की तैनाती देखिए इस बीच इसरेल के पीम बेनेमिन नेतन्याहू ने अपने F-15 बेस का दोरा किया है इस दोरान नेतन्याहू ने इरान को सीधी धमकी दी है कि अगर हमला किया तो इसरेल भी हिसाब बराबर करेगा नेतन्याहू ने कहा हैं कि हम चुनौती पूर्ण समय में हैं हम घाजा में युद्ध के बीच में हैं जो पूरी ताकत से जारी है बंदकों को वापस लाने का प्रयास कर रहे हैं खास बात यह है कि F-15 फाइटर जेट लंबी दूरी का वार करने के लिए इसरेल का प्रात में खतियार है हमारा सिधान सरल है जो भी हम पर हमला करेगा हम उसे मारेगी इरान किस वक्त इसरेल पर अटेक करेगा इसके सिर्फ कयास ही लगाए जा सकते हैं क्योंकि कोई भी देश तारीख और वक्त बताकर किसी देश पे खिलाब जंग नहीं छेड़ता लेकिन ऐसा हुआ तो दुनिया वो युद्ध देखीगी जिसमें होने वाले नरसंगार के बारे में फिलहार सिर्फ सोचा जा सकता है मिडल एस्ट में दो ताकतवर देश भीड़े तो इसका असर पूरी दुनिया पर होगा ऐसा भी कहा जा सकता है कि अब प्रत्यक्ष तोर पर ये तीसरे विश्युद्ध की तरह होगा